Hello viewers, आज का सू विचार रिष्टा और भरोसा दोनों ही दोस्त हैं रिष्टा रखो ना रखो, किन्तु भरोसा जरूर रखना क्योंकि जहां भरोसा होता है, वहां रिष्टे अपने आप बन जाते हैं यदि आप असफ़र होते हैं, तो आप निराश हो सकते हैं लेकिन यदि आप कोशिश नहीं करते तो आप बरबाद हो जाएंगे। काम पढ़ सकता है, आदे लोग तो रिष्टा इसी वज़ा से निभाते हैं। जो मज़ा अपनी पहचान बनाने में है, वह दूसरों की परचाई बनने में नहीं। अगर परचाईया कद से और बातें उकास से बड़ी होने लगें, तो समझ लीजिए कि सूरज डूबने ही वाला है। जिंदगी तो अपने दम पर ही जी जाती है, वरना दूसरों के कंदे पर तो जनाजे उठाई जाते हैं। शोंक तो उंचे रखो, इंकम तो अपने आप उंची हो जाएगी। सारी चीजे किस्म से नहीं मिलती यारो, कुछ चीजों के लिए काबिल बनना पड़ता है। हम सब परगती करना चाहते हैं, इस संसार में ऐसा कोई मनुश्य नहीं होगा, जो स्वैम की उंती नहीं चाता। प्रन्तु मन चाही परगती बहुत कम लोग कर पाते हैं, इसका एक मातर कारन है कि हम परिवर्तन से डरते हैं। परगती तो चाहते हैं परिवर्तन नहीं लेकिन परगती परिवर्तन के बिना असंबब है अगर आप वहाँ पूंचना चाहते हैं जहां आप आज तक नहीं पूंच पाई होतों आपको वो करना पड़ेगा जो आपने आज तक नहीं किया और वो सोचना पड़ेगा जो आपन आज तक नहीं सोचा, अगर आप सोच को परिवर्तित नहीं कर सकते, तो निश्चा ही अपने हालात भी नहीं बदल पाऊगे, माली प्रती दिन पोदों को पानी देता है, मगर फल सिरफ मोसम में ही आते हैं, इसलिए जीवर में धहरे रखें, पर तेक चीज अपने समय पर ध्यान रहे कि रूठी हुई खोमोशियों से बोलती हुई शिकायते अच्छी होती हैं, रिष्टे मन से बनते हैं, बातों से नहीं, कुछ लोग बहुसी बातों के बाद भी अपने नहीं होते और कुछ शान्त रहे कर भी अपने बन जाते हैं, आगे वही बढ़ता है जो साथ लेका चलता है जिंदगी में हम कितने सही और कितने गलत हैं ये सिर्फ दो ही शक्ष जानते हैं इश्वर और अपनी अंतरात्मा सबंद को जोड़ना एक कला है लेकिन सबंद को निभाना एक साधना है मैं रास्ते से गुजर रहा था कि सामने से एक प्रीचित मिल गया उन्होंने मुझसे कहा मजे में हूँ मैंने जवाब दिया अनंद में हूँ तो उन्होंने कहा दोनों में क्या फर्क है तो प्रीचित को बताना पड़ा कि मजे के लिए पैसा चाहिए और अनंद के लिए परिवार और मित्त चाहिए जिंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है आसान करने के लिए समझना पड़ता है वक्त-वक्त की बात है समय अच्छा ना हो तो गूंगे भी बुराई करने लगते हैं और कद के बराबर नहीं आ सकते जो लोग वो आपके पैरों के नीचे खुदाई करने लगते हैं और जब समय अच्छा हो तो वही लोग आपकी चापलूसी करने से नहीं चूकते बड़पन यू नहीं मिलता उहदे में छोटे इंसान को भी समान देना होता है सागर पार करते हो तो नाव को ही नहीं नावी को भी सलाम करना होता है जिन्दगी जब कठिन समय में नाच नचाती है तो विड़ंबना ये होती है कि धोलक बजाने वाले आपकी पहचान वाले ही होते हैं हर कोशिश में शायद सफलता नहीं मिल पाती लेकिन हर सफलता का कारण कोशिश होती है वर्टसप हो या जिन्दगी लोग हमेशा स्टेटस ही देखते हैं दुनिया के बहतिन फुटबोल प्लियर का कहना है कि लाइफ में आने वाली हर प्रोब्लम से खुश हुआ करो क्योंकि सक्सेस होने के बाद इंटर्विव में लोग आपकी प्रोब्लम सुनकर ही इंस्पायर होंगे वियर्ज मिलती हैं कल ऐसे ही एक सूव इचार के साथ तब तक के लिए बाई बाई